हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है इस चैनल में। इस चैनल में मैथ से रिलेटेड पढ़ाई होती है। अभी तक हम लोग एलेवेन ट्वेल्थ और जेई लेवल की बात कर रहे थे। धीरे धीरे इस चैनल पर मैथ्स के सभी पार्ट्स को देखा जाएगा। अभी आज के इस वीडियो में आप देखेंगे BPSC TRE 1.0 PGT maths के लिए जो सवाल पूछे गए थे उन प्रश्नों का विस्तृत हल। इस सीरीज का ये तीसरा वीडियो होगा। इसके पहले दो वीडियो बनाए जा चुके हैं जिसमें हमने सात सवालों का सॉल्यूशन दिया था। आज आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर एट। ये इलेवेंथ के सिलेबस से पूछा गया है। टॉपिक है लीनियर इनइक्वलिटी। तो लीनियर इनइक्वलिटी के इस खूबसूरत से सवाल को आप देखेंगे, सॉल्यूशन को देखेंगे। क्वेश्चन है कि four x plus three upon two x minus five is is less than six, इसका सॉल्यूशन क्या होगा? तो ये लीनियर इनइक्वलिटी के जिस टॉपिक के अंतर्गत आता है वो है रेशनल इनइक्वलिटी। और रेशनल इनइक्वलिटी को सोल्व करने का तरीका है कि राइट हैंड साइड में जीरो होना चाहिए। राइट हैंड साइड में जीरो होना चाहिए। जब आप लीनियर इनइक्वलिटी में रेशनल इनइक्वलिटी को सोल्व करते हैं तो रेशनल इनइक्वलिटी को सोल्व करने का ये तरीका है कि राइट हैंड साइड में आपको जीरो चाहिए। तो राइट हैंड साइड में जीरो लाने के लिए हम दोनों तरफ पहले छः माइनस कर देते हैं। तो क्वेश्चन था four x plus three divided by two x minus five minus six less than zero हो जाएगा। और फर्दर इसको हम सोल्व करेंगे तो टू एक्स माइनस फाइव हमारा एल सी एम हो जाएगा, ऊपर में होगा four x plus three minus six से मल्टीप्लाई हो जाएगा टू एक्स, तो सिक्स टू जा ट्वेल्व एक्स माइनस माइनस प्लस छः पच्चीस तीस, और यहाँ हो जाएगा लेस देन जीरो। और आगे इसको हम सोल्व करेंगे तो मिलेगा four x minus twelve x यानी माइनस एट एक्स, और तीस और तीन तैतीस प्लस तैतीस divided by two x minus five is less than zero, less than zero. अब देखिए क्या हो जाएगा, यह है माइनस एट एक्स प्लस तैतीस लेस देन जीरो। अब यहाँ पर एक्स का कोफिशिएंट पॉजिटिव होनी चाहिए, लीनियर इनइक्वलिटी में इस बात को भी ध्यान देना होगा। तो यहाँ एक्स का कोफिशिएंट है माइनस एट, हम इसको प्लस बनाने के लिए दोनों तरफ माइनस से मल्टीप्लाई कर देंगे। ध्यान दीजिएगा, माइनस से जब मल्टीप्लाई करते हैं तो इनइक्वलिटी का साइन चेंज हो जाता है। तो ये आपको मिल जाएगा, जब आप माइनस से इसको मल्टीप्लाई कीजिएगा तो मिल जाएगा eight x minus thirty three divided by two x minus five आई हो जाएगा ग्रेटर देन ज़ीरो। बात को ढंग से समझिएगा। जैसे मान लीजिए कि तीन और दो में बड़ा है कौन? तीन। लेकिन अगर आप माइनस साइन लगा देंगे तो माइनस तीन और माइनस दो में बड़ा कौन हो जाएगा? माइनस दो। तो इस बात को ध्यान रखना होता है कि माइनस से गुना करने पर इनइक्वलिटी का साइन चेंज हो जाता है। अब इस इनइक्वलिटी को सोल्व करने के लिए पहले न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को ज़ीरो से इक्वेट करते हैं और उसका वैल्यू प्राप्त करते हैं। तो एट एक्स माइनस तैंतीस को जब आप ज़ीरो से इक्वेट कीजिएगा तो एक्स बराबर हो जाएगा थर्टी थ्री अपॉन एट और डिनोमिनेटर में टू एक्स माइनस फाइव है, जब इसको ज़ीरो से इक्वेट कीजिएगा तो मिल जाएगा एक्स बराबर फाइव बाई टू। अब उसके बाद क्या करेंगे, तो इनइक्वलिटी का एक बड़ा खूबसूरत सा ट्रिक्स है, इसको ध्यान देंगे कि जब ग्रेटर देन ज़ीरो हो जाए तो जो रूट्स मिलेंगे उसमें से छोटा और बड़ा का पहचान कर लेना है। आंसर होगा छोटा से छोटा और बड़ा से बड़ा। यहाँ पर दो रूट है, फाइव बाई टू और थर्टी थ्री बाई एट। इसमें आप जानते हैं कि फाइव बाई टू बड़ा हो जाएगा थर्टी थ्री बाई एट से, फाइव बाई टू बड़ा हो जाएगा थर्टी थ्री बाई एट से, तो फाइव बाई टू का पोजीशन हो जाएगा लेफ्ट में और थर्टी थ्री बाई एट का पोजीशन हो जाएगा राइट में। तो जब इनइक्वलिटी पॉजिटिव होता है तो आंसर होगा छोटा से छोटा और बड़ा से बड़ा, और यही अगर लेस देन ज़ीरो रहता तो आंसर होता छोटा बड़ा के बीच में, यानी यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा x belongs to minus infinity से five by two union thirty three by eight से इन्फिनिटी। यहाँ आपको ये भी जानना चाहिए कि इन्फिनिटी पर हमेशा ओपन इंटरवल होता है, और अगर यहाँ बराबर का साइन रहता तब फाइव बाई टू पर क्लोज इंटरवल लगता thirty three thirty three by eight पर। जो न्यूमरेटर का रूट है वो शामिल होता और डिनोमिनेटर का रूट शामिल नहीं होता, लेकिन यहाँ पर सिर्फ इनइक्वलिटी है इसलिए हर जगह ओपन इंटरवल होगा। तो फाइनल रूप में आपका आंसर हो गया माइनस इन्फिनिटी से five by two union thirty three by eight से लेके इन्फिनिटी तक, जो ऑप्शन है आपका ए। उम्मीद है कि आप ये सवाल अच्छे से सीख गए होंगे। चलिए दूसरे सवाल की ओर चलते हैं, लेकिन उससे पहले एक बार आपको चाहेंगे, चाहेंगे आपको कहना चाहेंगे कि वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में इसे शेयर भी कीजिए। दूसरे सवाल की ओर चलते हैं। अगला सवाल है आपका क्वेश्चन नंबर नौ, ये भी एलेवेंथ के सिलेबस से पूछा गया है और ये सीरीज, ये टॉपिक है sequence and series. Sequence and series topic से ये पूछा गया सवाल।
हम आपको पहले एलेवेंथ के सिलेबस से बनाए हुए सवालों का जवाब दे रहे हैं, इसके बाद ट्वेल्व से, ट्वेल्व के चैप्टर से जो सवाल पूछे गए हैं उसका जवाब देंगे। मतलब इससे आपको ये भी निष्कर्ष निकल जाएगा कि 80 सवाल जो पूछे जाते हैं बीपीएससी द्वारा आयोजित टीआरई में, पीजीटी मैथ्स में, उसमें आपको ये भी समझ में आ जाएगा कि इलेवेंथ पोर्शन का क्या रोल है और ट्वेल्थ पोर्शन का क्या रोल है। इलेवेंथ पोर्शन के प्रॉब्लम का लेवल ऑफ डिफिकल्टी क्या है, ट्वेल्थ के पोर्शन का लेवल ऑफ डिफिकल्टी क्या है, ये सब चीज़ों पर हम डिस्कस करेंगे। चूँकि हम T R E one point zero और T R E two point zero में बहुत सारे बच्चों को पढ़ाए भी हैं, बहुत सारे क्वालिफाई किए हैं हमारे यहाँ से, तो हमको आइडिया है इसको पढ़ाने का, इसलिए इसका आपको निश्चित रूप से फायदा मिलेगा। T R E three point zero का जो एग्जाम होने वाला है मार्च में, उसमें निश्चित रूप से फायदा होगा हमारे इस एनालिसिस का। तो जुड़े रहिएगा इस चैनल से, बहुत कुछ मिलने जा रहा है मार्च तक, बहुत कुछ इस चैनल में आपको मिलने जा रहा है। शुरुआत करते हैं इस सवाल के सॉल्यूशन का। चलिए देखिए, क्वेश्चन है which term of series five root five one dot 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 is one upon six hundred twenty five, यानी इस सीरीज का कौन सा पद एक बटा छः सौ पच्चीस है। तो पहले हम देखना चाहेंगे कि ये सीरीज है कौन, पाँच रूट पाँच वन डॉट डॉट डॉट। आप जानते हैं कि जब डिफरेंस कांस्टेंट हो जाए तो ये होता है एपी में, एपी में। जब रेशियो कांस्टेंट हो जाए तो ये होता है जीपी में। जब रेशियो कांस्टेंट हो जाए तो ये हो जाएगा जीपी में, जीपी में। और एपी का उल्टा हो जाता है तो वो होता है एचपी में। एपी का उल्टा आपको एचपी में मिल जाएगा। तो आप देख रहे हैं यहाँ कि रूट फाइव में फाइव से अगर आप डिवाइड करते हैं, यानी सेकेंड टर्म में आप फर्स्ट टर्म से डिवाइड करते हैं तो आपको मिलता है रूट फाइव अपॉन फाइव, यानी one upon root five. Similarly अगर आप थर्ड टर्म में सेकेंड टर्म से डिवाइड करेंगे तो ऑब्वियसली है कि वन बाई रूट फाइव मिलेगा, यानी यही हो जाएगा थर्ड बाई सेकेंड। इसका मतलब क्या हो गया कि रेशियो जो है वो कांस्टेंट हो गया। तो जब रेशियो कांस्टेंट हो गया, इसका मतलब ये क्लियर हो गया कि ये आपका जीपी सीरीज का है, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन का ये क्वेश्चन है। तो जब सीरीज हो गया जीपी का, तो आप देखेंगे कि इसका पहला टर्म हो गया पाँच, कॉमन रेशियो हो गया वन बाई रूट फाइव, और आपको पता करना है कि one upon six hundred twenty five ये कौन सा टर्म होगा। तो मान लेंगे कि ये एनवा टर्म है वन बटा सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, और यहाँ से आप एन का वैल्यू प्राप्त करेंगे, ये जानते हुए कि जीपी के एनवा टर्म का फॉर्मूला होता है टी एन बराबर A into R to the power N minus one, जहाँ ए है फर्स्ट टर्म, आर है कॉमन रेशियो, और एन है नंबर ऑफ टर्म्स। तो हम यहाँ पर मान लिए हैं कि टी एन बराबर है एक बटा छः सौ पच्चीस, यानी हम कह सकते हैं कि ए इंटू आर का पावर एन माइनस वन बराबर है one upon six hundred twenty five. A का वैल्यू रख देते हैं फाइव, तो मिल जाएगा five times of R to the power n minus one बराबर एक बटा छः सौ पच्चीस। इस पाँच को आप यहाँ पर ले आइए तो मिल जाएगा आर का पावर एन माइनस वन बराबर वन बटा, अब यहाँ कैलकुलेशन थोड़ा स्मार्ट तरीके से कीजिए। 625 का मतलब हो गया पाँच का पावर कितना, 625 का मतलब हो गया पाँच का पावर चार, पाँच पचे पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस और गुना पाँच करेंगे तो हो जाएगा 625। इसका मतलब ये हुआ कि ये पाँच का पावर चार है, तो एक और पाँच इधर जब लाएंगे तो ये हो जाएगा पाँच का पावर पाँच, ये पाँच है इधर आएगा तो पाँच गुना होगा, आइए खुद पाँच का पावर चार है, पाँच गुने पाँच पच्चीस गुने पाँच एक सौ पच्चीस गुने पाँच छः सौ पच्चीस, इसका मतलब ये हो जाएगा पाँच का पावर पाँच। अब आर का वैल्यू रख दीजिए, आर का वैल्यू कितना है भाई, तो आर का वैल्यू है वन अपॉन रूट फाइव का पावर एन माइनस वन बराबर होगा वन बटा पाँच का पावर पाँच है, तो इसको आप लिख सकते हैं रूट पाँच के स्क्वायर का पावर पाँच। इसका मतलब आप लिख सकते हैं one upon root five to the power n minus one बराबर one upon root five to the power पाँच दूनी दस कर देंगे, क्योंकि एक का पावर कुछ भी करेंगे तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब देखिए दोनों तरफ बेस बराबर है तो पावर बराबर हो जाएगा, यानी एन माइनस वन बराबर दस, तो एन बराबर हो जाएगा ग्यारह, एन बराबर हो गया ग्यारह, यानी ये जीपी का ग्यारहवां टर्म होगा कौन सा, एक बटा छः सौ पच्चीस। तो आंसर हो जाएगा आपका बी, ग्यारहवां पद। तो उम्मीद करते हैं कि ये सवाल भी आप अच्छे से सीख लिए होंगे। चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं। ये भी सवाल देखिए जीपी से पूछा गया है। सवाल है एन के किस मान के लिए ए का पावर एन प्लस वन जोड़ बी का पावर एन प्लस वन बटा ए का पावर एन जोड़ बी का पावर एन, ए और बी का गुणोत्तर माध्य होगा। For what value of n a to the power n plus one जोड़ b to the power n plus one upon a का पावर एन प्लस बी का power n is, is geometric mean of A and B. Option तो हम लिखे ही नहीं, ऑप्शन था आपका ए में दिया हुआ है ऑप्शन वन, बी में है टू, <clears throat> सी में है वन बाई टू, डी में as usual more than one, more than one और डी में है, ई में है आपका नन।
तो सबसे पहले इस सवाल को बनाने के लिए आपको जानना चाहिए कि दो संख्या ए और बी के लिए अरिथमेटिक मीन, ज्योमेट्रिक मीन और हार्मोनिक मीन क्या होता है। तो for two numbers A and B where A और बी दोनों पॉजिटिव है, ए और बी दोनों पॉजिटिव नंबर है, तो ए और बी के बीच का अरिथमेटिक मीन का फॉर्मूला होता है A plus B by two, geometric mean होता है अंडर रूट ए बी और हार्मोनिक मीन होता है two A B upon A plus B. तो यहाँ पर कह रहा है कि ज्योमेट्रिक मीन दिया हुआ है ये और होना चाहिए रूट ए बी, इसका मतलब ये दोनों बराबर होना चाहिए। तो हम क्या लिखेंगे, geometric mean of A and B बराबर होगा under root A B, under root A B, ये होता है फॉर्मूला। और गिवन ज्योमेट्रिक मीन क्या है भाई, तो गिवन ज्योमेट्रिक मीन है ए का पावर एन प्लस वन जोड़ बी का power n plus one divided by A का पावर एन जोड़ बी का पावर एन। तो इसका मतलब दोनों एक दूसरे के बराबर होनी चाहिए, यानी A to the power n plus one जोड़ B to the power n plus one divided by A to the power n plus B to the power n बराबर होना चाहिए अंडर रूट ए बी। अब हम इसको और फर्दर एक्सपेंड करते हैं, यानी ए बी का पावर, रूट ए बी का मतलब हो गया ए बी का पावर हाफ, तो इसको हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं। तो नीचे में तो कुछ नहीं है, तो ये रह जाएगा इसी प्रकार से ए का पावर एन प्लस वन जोड़ बी का पावर एन प्लस वन बराबर होगा ए का पावर एन गुना रूट ए बी, यानी ए का पावर एन गुना root A B, root A B मतलब ए का पावर हाफ बी का पावर हाफ, अब प्लस बी का पावर एन गुना root A B, root A B मतलब ए का पावर हाफ बी का पावर हाफ, रूट का मतलब होता है पावर हाफ। और इसको हम फर्दर एक्सपेंड करते हैं, फर्दर एक्सपेंड करेंगे तो इधर तो इसी रहने देते हैं, छोड़ देते हैं। A to the power n plus one जोड़ B to the power n plus one बराबर होगा, यहाँ देखिए बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएगा, ए का power n plus one by two into B का पावर वन बाई टू, और जोड़ यहाँ हो जाएगा ए का power one by two into B का power n plus one by two, n plus one by two. अब क्या करेंगे, सिमिलर टर्म को एक साथ कर देते हैं, यानी ए वाले पावर को ए वाले पावर के साथ लिख देते हैं और बी वाले टर्म को बी वाले के साथ। यानी यहाँ के बाद आपको लिखना चाहिए A to the power n plus one minus A to the power n plus one by two into B का power one by two is equals to, यहाँ होगा बी का power n plus one by two into A का power one by two minus B to the power n plus one.
अब आप देखिए यहाँ कॉमन लीजिएगा, क्या कॉमन लीजिएगा, ए का पावर एन प्लस वन है, यहाँ एन प्लस हाफ है, तो जो दोनों में होगा वही कॉमन होगा, यानी एन प्लस हाफ दोनों में होगा, तो ए का power n plus half common ले लेंगे, तो यहाँ बचेगा ए का पावर हाफ माइनस यहाँ बचेगा बी का पावर हाफ। यहाँ भी देखिए बी का पावर एन प्लस वन है, यहाँ बी का पावर एन प्लस हाफ है, तो बी का power n plus half common हो जाएगा, तो यहाँ बचेगा ए का पावर वन बाई टू और यहाँ भी बचेगा बी का पावर वन बाई टू, चूँकि एन प्लस हाफ कॉमन लिए थे और है एन प्लस वन, तो ये वो बच जाएगा। अब ये टर्म आपका पूरा कैंसिल हो गया, तो आपको बचा क्या, यहाँ से हम लिखते हैं, ध्यान दीजिएगा, बच गया ए का power n plus one by two is equals to B का power n plus one by two, या आप लिख सकते हैं ए का power n plus one by two divided by B का power n plus one by two बराबर वन। और रीजन क्या लिख सकते हैं कि दोनों तरफ हम बी के power n plus one by two से डिवाइड कर दिया। अब आप इसको आप फर्दर एक्सपेंड करने के लिए लिख सकते हैं कि दोनों पर सेम पावर है, तो लिख सकते हैं ए अपॉन बी का power n plus one by two बराबर वन को लिख सकते हैं ए बटा बी का पावर जीरो। अब देखिए बेस बराबर है तो पावर बराबर होगा, यानी n plus one by two बराबर जीरो होगा, यानी एन का वैल्यू होगा माइनस वन बाई टू, ये आंसर हो गया। वैसे इस सवाल को इतना लंबा बनाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम डिटेल सॉल्यूशन देना चाहते हैं और ऊपर हेडिंग भी हमने लगाया था कि विस्तृत हल है, इसलिए हमने इसको सोल्व किया। एग्जामिनेशन में आपको, आपको कैसे बनाना चाहिए, तो जो ऑप्शन दिया हुआ है उसको पुट कर देंगे, जो ऑप्शन पुट दे रखे, ऑप्शन दिया हुआ है उसको यहाँ पर पुट कर देंगे और देखेंगे कि किस मान के चलते रूट ए बी मिल रहा है, क्योंकि इसका ज्योमेट्रिक मीन तो रूट ए बी ही होगा, तो जिस मान के चलते रूट ए बी मिलेगा वही मान इसका आंसर हो जाएगा। तो आज के इस वीडियो को यहीं पर हम रोकते हैं, क्योंकि हमारे पास पर्याप्त मात्रा में नेट नहीं रहता है तो बड़ा वीडियो को अपलोड करने में परेशानी होती है और मोबाइल में स्टोरेज भी नहीं रहता है, तो हम छोटा-छोटा वीडियो बनाने का ही प्रयास किए हैं। मेमोरी जब बड़ा हो जाएगा, कुछ खाली करेंगे मेमोरी, तो हम कोशिश करेंगे कि हाफ एन आवर का एक वीडियो बनाया जाए। तो वैसे आप मान के चलिए कि इसके सारे सवाल का हम सॉल्यूशन देंगे। अभी दस सवाल हुआ है, प्रतिदिन दो तीन सवाल अगर आप सीखते हैं तो दो महीने तीन महीने में लगभग सिलेबस के एक एक सवाल को भी टच करते हैं। तो हम विस्तृत हल जिस प्रकार से दे रहे हैं तो आप समझ लीजिए कि उस चैप्टर का आपके पास एक पर्याप्त जानकारी हो जाएगा। तो बने रहिए इस चैनल से। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो अंत अंत तक देखने के लिए। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में इसे शेयर भी कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।